सब्सक्राइब करें gurujiworld और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Guruji world exam study platform में। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग कवर करने वाले हैं आज की सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को। साथ ही साथ हम लोग जीके के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी देखेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित देश निम्न में से कौन सा है? तो दोस्तों वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित देश यहाँ पर पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा Bangladesh. World air quality report के अनुसार बांग्लादेश जो है ये आपका विश्व का सबसे प्रदूषित देश है। कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पर देख लेते हैं दोस्तों। अगर भारत के बारे में पूछा जाए तो भारत का सबसे प्रदूषित प्रदेश कौन सा है? दिल्ली। आपकी राजधानी जो दिल्ली है ये आपका भारत का सबसे प्रदूषित प्रदेश है। वहीं विश्व का सबसे प्रदूषित देश कौन सा है? बांग्लादेश है। बांग्लादेश की राजधानी पूछा जाए तो यहाँ की राजधानी ढाका है और यहाँ पे मुद्रा चलती है बांग्लादेशी टका। ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे, आप लोग नोट कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग दोस्तों। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस बॉलीवुड अभिनेत्री को टाइम हंड्रेड इम्पैक्ट अवार्ड 2022 के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, किस अभिनेत्री को सम्मानित किया गया है? सही आंसर दोस्तों हो जाएगा दीपिका पादुकोण को। दीपिका पादुकोण को टाइम्स हंड्रेड इम्पैक्ट अवार्ड 2022 के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। कुछ और चर्चित महिलाओं के बारे में दोस्तों हम लोग यहाँ पर देखेंगे। मिस वर्ल्ड 2022 के सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? करोलिना वस्का को मिस वर्ल्ड 2022 के सम्मान से सम्मानित किया गया है। अगर पूछा जाए सेबी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है, तो माधवी पुरी जो है ये सेबी की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। अगर प्रश्न में पूछता है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार में बेस्ट अभिनेत्री का पुरस्कार किसे मिला है, तो कीर्ति सेनन को मिला है दोस्तों। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत में नेपाल के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों भारत में नेपाल के नए राजदूत कौन है, हाल ही में किन्हें नियुक्त किया गया है? सही आंसर हो जाएगा शंकर प्रसाद शर्मा को। शंकर प्रसाद शर्मा को हाल ही में भारत में नेपाल के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। यहाँ पर दोस्तों हम लोग कुछ और एक्स्ट्रा फैक्ट देखेंगे। चीन में भारत के राजदूत कौन है? प्रदीप कुमार रावत हैं। यूक्रेन में पार्थ सतपथी हैं। रूस में पवन कपूर हैं और बांग्लादेश में विक्रम दुरस्वामी हैं। तो दोस्तों इसको आप लोग याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, हाल ही में असम और किस राज्य के बीच 50 सालों से जारी सीमा विवाद सुलझ गया है? तो दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। असम और किस राज्य के बीच 50 सालों से चला आ रहा सीमा विवाद सुलझ गया है? सही आंसर दोस्तों हो जाएगा मेघालय। असम और मेघालय के बीच 50 सालों का सीमा विवाद सुलझ गया है।
मेघालय की दोस्तों राजधानी पूछा जाए तो शिलोंग आपकी मेघालय की राजधानी है। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में रॉबर्ट अबेला को किस देश का प्रधानमंत्री चुना गया है? तो दोस्तों रॉबर्ट अबेला जो हैं ये करंट में माल्टा के नए प्रधानमंत्री के रूप में इन्हें चुना गया है। माल्टा की बात करें दोस्तों तो इसकी राजधानी वैलेटा है। मुद्रा यहाँ पे यूरो चलती है। राष्ट्रपति यहाँ के जॉर्ज वेला हैं और ये किस महाद्वीप में है? ये आपका यूरोप महाद्वीप में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में फिलीपींस ने किस देश की सेना के साथ अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास बालिकतन 2022 शुरू किया है? तो दोस्तों ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सैन्य अभ्यास बालिकतन 2022 किन दो देशों के बीच संपन्न हुआ है? फिलीपींस और संयुक्त राज्य अमेरिका। फिलीपींस और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच सैन्य अभ्यास बालिकतन 2022 संपन्न हुआ है। यहाँ पर कुछ और सैन्य अभ्यास देखेंगे हम लोग दोस्तों। 2022 में संपन्न हुए अन्य सैन्य अभ्यास। मिलन 2022 अभ्यास किन दो देशों के बीच हुए हैं? भारत और यूएस के बीच। कैरेट नौसेना अभ्यास आपका बांग्लादेश और यूएसए के बीच हुआ है। सी ड्रैगन 2022 अभ्यास ये आपका अमेरिका और भारत के बीच संपन्न हुआ है। आत्मरक्षा अभ्यास 2022 की बात करें तो ये आपका भारत और जापान के बीच संपन्न हुआ है। एक्स एकुवेरिन अभ्यास ये आपका भारत और मालदीव के बीच संपन्न हुआ है। तो दोस्तों इसको आप लोग याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग। अगला प्रश्न है, हाल ही में डीआरडीओ ने उच्च गति वाले हवाई लक्ष्यों के खिलाफ मध्यम दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल एमआरएसएएम का सफल उड़ान परीक्षण कहाँ पर किया है? तो दोस्तों डीआरडीओ ने ये परीक्षण कहाँ पे किया है आपसे पूछा जा रहा है। ये आपका किया गया है चांदीपुर उड़ीसा में। चांदीपुर उड़ीसा में ये आपका परीक्षण संपन्न हुआ है। अगर डीआरडीओ की बात करें तो दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में। इसका मुख्यालय आपका नई दिल्ली में है। जी सतीश रेड्डी जो है ये इसके अध्यक्ष हैं। कुछ और संगठनों की बात करें तो दोस्तों इसरो के अध्यक्ष करंट में कौन है? एस सोमनाथ है, आपसे पूछा जा सकता है प्रश्न में। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के अध्यक्ष कौन है? आर माधवन है। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के नए अध्यक्ष कौन है? नलिन सिंघल है। तो दोस्तों इसको भी आप लोग नोट कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप का बीसवां संस्करण कहाँ पे शुरू हुआ है? तो दोस्तों राष्ट्रीय पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप का बीसवां संस्करण ये शुरू हुआ है आपका भुवनेश्वर में, उड़ीसा के भुवनेश्वर में ये आपका शुरू हुआ है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने सोलोमन द्वीप समूह के साथ सुरक्षा सहयोग समझौता किया है? दोस्तों सोलोमन द्वीप समूह के साथ सुरक्षा समझौता किस देश ने किया है? सही आंसर हो जाएगा चीन ने। चीन ने हाल ही में सोलोमन द्वीप समूह के साथ सुरक्षा सहयोग समझौता किया है।
चीन की बात करें तो दोस्तों इसकी राजधानी बीजिंग है। करंट में इसके राष्ट्रपति कौन है? शी जिनपिंग यहाँ के राष्ट्रपति हैं और यहाँ की मुद्रा आपकी रम्बिनी है यहाँ की मुद्रा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, हाल ही में एमएसएमई पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करने के लिए सिडबी ने किसके साथ भागीदारी की है? तो दोस्तों एमएसएमई पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करने के लिए सिडबी ने किस राज्य के साथ भागीदारी की है? सही आंसर हो जाएगा मेघालय के साथ। मेघालय के साथ सिडबी ने भागीदारी की है। मेघालय की बात करें, इसकी राजधानी शिलोंग है और इसके करंट में मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, हाल ही में उत्कृष्ट नेतृत्व पुरस्कार 2022 किसे मिला है? तो दोस्तों ये पुरस्कार दिया गया है सीमा रेखा को। सीमा रेखा को उत्कृष्ट नेतृत्व पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। यहाँ पर दोस्तों हम लोग 2022 के सभी महत्वपूर्ण पुरस्कारों को देखेंगे। भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2022 किसे मिला है? हर्षाली मल्होत्रा को। सेकंड बात करें दोस्तों तो रामनाथ गोयनका पुरस्कार 2022 किसे मिला है? जिशान ए लतीफ़ को। साहित्य अकादमी पुरस्कार की बात करें तो ये दिया गया है नमिता गोखले को। पहली बार गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड 2022 किसे मिला है? जैसी चौधरी को। प्रतिष्ठित रॉयल गोल्ड मेडल किसे मिला है? बालकृष्ण दोषी को। मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड किसे मिला है? डेनमार्क को। तो दोस्तों ये कुछ प्रमुख पुरस्कार थे। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, हाल ही में एसआरएफ लिमिटेड बोर्ड के नए सीएमडी कौन नियुक्त किए गए हैं? सही आंसर दोस्तों यहाँ पर चला जाएगा आशीष भरत राम को एसआरएफ लिमिटेड बोर्ड ने अपना नया सीएमडी नियुक्त किया है। यहाँ पर दोस्तों हम लोग कुछ और एक्स्ट्रा फैक्ट देखेंगे। एप्पल के सीईओ कौन है? एप्पल के सीईओ हैं आपके टिम कुक। बीएसएनएल के सीईओ हैं प्रवीण कुमार पुरवार। बात करें अमेजन की तो अमेजन के सीईओ हैं एंडी जेसी। यूट्यूब के सीईओ हैं सुसन वोजेस्की। फेसबुक के सीईओ कौन है दोस्तों? मार्क जुकरबर्ग। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है? सत्या नडेला। और ट्विटर की बात की जाए तो इसके सीईओ करंट में कौन है? पराग अग्रवाल। तो दोस्तों इसको आप लोग याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में किस देश का लुलु समूह तमिलनाडु में 3500 करोड़ रुपए का निवेश करेगा? तो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। लुलु समूह तमिलनाडु में 3500 करोड़ रुपए का निवेश कर रहा है। ये किस देश का है? ये आपका यूएई से संबंधित है। यूएई का ये एक समूह है लुलु समूह, जो कि तमिलनाडु में 3500 करोड़ रुपए का निवेश कर रहा है। यूएई की बात करें तो दोस्तों इसकी राजधानी अबू धाबी है। राष्ट्रपति यहाँ के हैं खलीफा बिन जायद अल नहयान यहाँ के राष्ट्रपति हैं। मुद्रा यहाँ पर यूएई दिरहम चलती है और प्रधानमंत्री यहाँ के मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम है।
अगला प्रश्न देखेंगे हम लोग दोस्तों। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस अभिनेत्री को beauty change maker of the year award से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। Beauty change maker of the year award किसे मिला है? ये आपका मिला है यामी गौतम को। अभिनेत्री यामी गौतम को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, हाल ही में अठारहवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो दोस्तों यहाँ पर जो सही आंसर है चला जाएगा एस जयशंकर। इन्होंने बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है? हाल ही में किसे प्रीमियर हैंडबॉल लीग के कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया है? प्रीमियर हैंडबॉल लीग के कमिश्नर कौन नियुक्त किए गए हैं दोस्तों? सही आंसर यहाँ पर चला जाएगा राजीव खन्ना। राजीव खन्ना को प्रीमियर हैंडबॉल लीग के कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में असम और किस राज्य ने 50 साल पुराने सीमा विवाद को हल करने के लिए समझौता कर लिया है? तो दोस्तों असम और किस राज्य के बीच 50 साल पुराने सीमा विवाद का समझौता हो गया है? असम और मेघालय के बीच। डी आंसर आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है? हाल ही में फेडेक्स के नए सीईओ कौन बने हैं? दोस्तों फेडेक्स के नए सीईओ बने हैं राज सुब्रमण्यम। राज सुब्रमण्यम को फेडेक्स का नया सीईओ बनाया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में राजस्थान दिवस कब मनाया गया है? दोस्तों राजस्थान दिवस की बात की जाए तो ये आपका मनाया गया है 30 मार्च को। 30 मार्च को हाल ही में राजस्थान ने अपना स्थापना दिवस मनाया है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, हाल ही में भारत का घरेलू hockey tournament Obaidullah Khan hockey cup किसने जीता है? दोस्तों ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। भारत का घरेलू हॉकी टूर्नामेंट है ये उबैदुल्ला खान हॉकी कप, ये जीता है दोस्तों भारतीय रेलवे ने। भी आंसर आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है? हाल ही में किस बैंक ने national asset reconstruction company limited यानी कि एनएआरसीएल में 109 करोड़ रुपए निवेश करने की घोषणा की है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये। किस बैंक ने की है? सही आंसर चला जाएगा बैंक ऑफ इंडिया ने की है। बैंक ऑफ इंडिया ने ये घोषणा की है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में दुबई में भारतीय आभूषण प्रदर्शनी केंद्र भवन का उद्घाटन किसने किया है? दोस्तों दुबई में भारतीय आभूषण प्रदर्शनी केंद्र भवन खोला गया है, इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? पीयूष गोयल के द्वारा। पीयूष गोयल के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, हाल ही में हुरून रिसर्च इंस्टीट्यूट द्वारा जारी हुरून ग्लोबल अंडर 40 स्वनिर्मित अरबपति 2022 में भारत कौन से स्थान पर है? तो दोस्तों हुरून ने हुरून ग्लोबल अंडर 40 स्वनिर्मित अरबपति की रिच लिस्ट जारी की है, इसमें भारत कौन से स्थान पर है? सही आंसर चला जाएगा चौथे स्थान पर। भारत चौथे स्थान पर है।
अब दोस्तों हम लोग जीके के कुछ प्रश्न हल करेंगे। पहला प्रश्न देखिए, पहला प्रश्न है संविधान के किस संशोधन को लघु संविधान कहा जाता है? तो दोस्तों किस संशोधन को लघु संविधान यानी कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है? बयालीसवें संविधान संशोधन को। यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय संविधान का जनक किसे माना जाता है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान का जनक मानते हैं। नेक्स्ट देखेंगे, संविधान की कुंजी किसे कहा जाता है? तो प्रस्तावना जो है संविधान की, इसको संविधान की कुंजी कहा जाता है। अनुच्छेद एक में भारत को क्या बताया गया है? तो दोस्तों अगर अनुच्छेद एक की बात करें तो इसमें भारत को राज्यों का संघ बताया गया है। काफी इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, भारत के संविधान को बनाने में कितना समय लगा था? दोस्तों अगर बात की जाए भारत के संविधान को बनाने में तो इसमें लगा था आपका दो वर्ष ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन का समय। अगला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र देना चाहे तो किसे देगा? तो अगर भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र देना चाहे तो ये उपराष्ट्रपति को देगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो स्थायी अध्यक्ष अगर आपसे पूछता है तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसके स्थायी अध्यक्ष थे। अगला है भारतीय संविधान के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों स्थायी और अस्थायी दोनों अलग अलग हैं। अस्थायी कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है हमारे देश में अब तक कितनी बार आपातकाल लग चुका है? तो दोस्तों हमारे देश में अब तक कितनी बार आपातकाल लग चुका है? तीन बार। हमारे देश में अब तक तीन बार आपातकाल लग चुका है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता का अंत कर दिया गया है? तो अस्पृश्यता का अंत, इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद सत्रह में। काफी इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है संसद के तीन अंग कौन-कौन से होते हैं? तो संसद के तीन अंग की बात की जाए तो राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति, ये आपके संसद के तीन अंग होते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, शून्य काल का समय कब से कब तक का होता है? तो शून्य काल की बात की जाए तो 12 से लेकर 1 बजे तक का समय यानी एक घंटे का जो समय होता है ये शून्य काल का होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मूल कर्तव्यों को किस संशोधन द्वारा संविधान में शामिल किया गया? तो दोस्तों मूल कर्तव्य जो है इनको बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा हमारे संविधान में शामिल किया गया। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, विश्व में किस देश का संविधान सबसे बड़ा और लिखित संविधान है? तो दोस्तों भारत देश का संविधान जो है ये विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वर्तमान में मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी है? दोस्तों अगर वर्तमान में बात की जाए तो करंट में आपके छह मौलिक अधिकार हैं। पहले सात थे लेकिन इसमें से एक जो था संपत्ति का अधिकार, इसको हटा दिया गया और अब छह बचे हैं, छह मौलिक अधिकार हैं करंट में।
भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा किसे कहा है? तो दोस्तों, संविधान की आत्मा कही जाए तो संवैधानिक उपचारों के अधिकार को भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मौलिक कर्तव्यों का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद इक्यावन का में इसका वर्णन है। हमारे देश में तीनों सेनाओं का सेनापति कौन होता है? तो राष्ट्रपति जो होता है ये भारत का, ये तीनों सेनाओं का सेनापति होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संसद के दोनों सदनों के प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को क्या कहते हैं? दोस्तों, संसद में दोनों सदनों के प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को शून्यकाल कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा मतदान की आयु सीमा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी? तो दोस्तों, इकसठवां संविधान संशोधन जो था इसके द्वारा मतदान की सीमा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, मौलिक अधिकार को सबसे पहले किस देश में सर्वप्रथम मान्यता दी गई? तो दोस्तों, अमेरिका में सर्वप्रथम इसको मान्यता दी गई। संविधान के किस संशोधन द्वारा संपत्ति के मौलिक अधिकार को समाप्त कर दिया गया? तो दोस्तों, अभी आपको बताया मौलिक अधिकार कितने हैं करंट में? छह हैं। संपत्ति के अधिकार को कब हटाया गया? चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इसको हटाया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, हमारे देश में अब तक वित्तीय आपातकाल कितनी बार लगा है? तो दोस्तों, वित्तीय आपातकाल की बात करें तो यह हमारे देश में अब तक कभी भी नहीं लगा है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, देश में एकमात्र निर्विरोध राष्ट्रपति कौन चुने गए थे? तो दोस्तों, नीलम संजीव रेड्डी जो थे ये एकमात्र राष्ट्रपति थे जिनको निर्विरोध चुना गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, हमारे देश में पहली बार राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लगा था? राज्य की बात की जाए तो पंजाब में दोस्तों ये लगा था। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है, मौलिक कर्तव्यों को किस देश के संविधान से लिया गया है? ये दोस्तों लिया गया है रूस के संविधान से। अगला प्रश्न है दोस्तों, संविधान में संशोधन की प्रक्रिया को किस देश से लिया गया है? तो दोस्तों संशोधन की प्रक्रिया जो है ये दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। नेक्स्ट देखिए, प्रस्तावना की भाषा को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो दोस्तों ये आपका ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? दोस्तों अगर एकल नागरिकता की बात की जाए तो ये आपका ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन कराता है? तो भारत में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा होती है? राष्ट्रपति के द्वारा इसकी नियुक्ति होती है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.